घिनौने मंसूबों को कुचलना ज्यादा जरूरी है। क्या आज कोई ये चाहता है कि आतंकवाद के आगे घुटने टेक दिए जाएं? आतंकवाद इस देश को खेरू खेरू बिखेर दे, देश का विकास थम जाए, देश का अमन अमान पूरी तरह से बिगड़ जाए, यही आतंकवादी चाहता है, यही आतंकवादी चाहता है। जिन्होंने यह घिनौना अपराध किया था उसे घसीट के लाना चाहिए और एक ऐसी सजा देनी चाहिए, ऐसा सजा याफ्ता करना चाहिए कि पीढ़ी दर पीढ़ी it acts as a deterrent for generations. पीढ़ियां याद करें, ऐसी घिनौनी सजा देनी चाहिए। जिन्होंने इस चीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी ली, जो मानते हैं कि उन्होंने ये किया, 1999 में कंधार में उनकी बेड़ियां किसने खोली थी, उन्हें किसने रिहा किया था, ये मैं पूछना चाहता हूं। वो किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? हमारी लड़ाई उनके साथ है। क्यों फौजी मरे, क्यों जवान मरे, क्यों बाप के कंधे के ऊपर दुनिया का सबसे बड़ा बोझ बेटे का जनाजा, 1700 इंसिडेंट क्यों बढ़े, परमानेंट सॉल्यूशन क्यों ना हो? इनके साथ हम सबकी जंग है और मेरी भी है। लेकिन किसी गुरु के सिख की जंग किसी 2 साल के बच्चे, 5 साल के बच्चे, मजलूम महिला, बुजुर्ग के साथ नहीं हो सकती। क्या किसी गर्भवती महिला के पेट में पलता हुआ बच्चा किसी का दुश्मन हो सकता है? आप इन आतंकवादियों से लड़ाई लड़िए, उनके घिनौने मंसूबों को कुचलना ज्यादा जरूरी है। क्या आज कोई ये चाहता है कि आतंकवाद के आगे घुटने टेक दिए जाएं? आतंकवाद इस देश को खेरू खेरू बिखेर दे, देश का विकास थम जाए, देश का अमन अमान पूरी तरह से बिगड़ जाए, यही आतंकवादी चाहता है, यही आतंकवादी चाहता है। जिन्होंने यह घिनौना अपराध किया था उसे घसीट के लाना चाहिए और एक ऐसी सजा देनी चाहिए, ऐसा सजा याफ्ता करना चाहिए कि पीढ़ी दर पीढ़ी it acts as a deterrent for generations. पीढ़ियां याद करें, ऐसी घिनौनी सजा देनी चाहिए।
जिन्होंने इस चीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी ली, जो मानते हैं कि उन्होंने ये किया, 1999 में कंधार में उनकी बेड़ियाँ किसने खोली थी, उन्हें किसने रिहा किया था, ये मैं पूछना चाहता हूँ। वो किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? हमारी लड़ाई उनके साथ है। क्यों फौजी मरे, क्यों जवान मरे, क्यों बाप के कंधे के ऊपर दुनिया का सबसे बड़ा बोझ बेटे का जनाजा, 1700 इंसिडेंट क्यों बढ़े, परमानेंट सोल्यूशन क्यों ना हो? इनके साथ हम सबकी जंग है और मेरी भी है। लेकिन किसी गुरु के सिख की जंग किसी दो साल के बच्चे, पाँच साल के बच्चे, मजलूम महिला, बुजुर्ग के साथ नहीं हो सकती। क्या किसी गर्भवती महिला के पेट में पलता हुआ बच्चा किसी का दुश्मन हो सकता है? आप इन आतंकवादियों से लड़ाई लड़िए, उनके
कोई परमानेंट सोल्यूशन इंटरनेशनल कम्युनिटी को साथ लेके ज़रूर होना चाहिए और सज़ा याफ्ता भी ज़रूर करना चाहिए। लेकिन साथ बाय साथ इसका मुझे जो लगता है कि डायलॉग से इंटरनेशनल कम्युनिटी का प्रेशर पूरी तरह से करके किसी को गालियाँ निकालने से ये नहीं ठीक होगा, इसका एक परमानेंट सोल्यूशन आना चाहिए। कब तक हमारे जवान शहीद होते रहेंगे और कब तक ये खून खराबा चलता रहेगा?
और सर दो देशों के रिश्ते में खटास कहीं ना कहीं पैदा हो रही है।
देखिए, एक बात आप समझ लीजिए, मैंने आपको पहले कहा ना कि हर देश में there is the good, there is the bad, there is the ugly. ये जो चंद लोग ये सब कुछ कर जाते हैं, इनको सज़ा याफ्ता करना चाहिए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि पूरी कौम को आप चपेटे में ले लो, समझे नहीं? मुझे लगता है कि हर हालत में, हर हालत में जो कुछ भी हुआ है उसकी इंटरनेशनल कम्युनिटी में, पूरे वर्ल्ड में निंदा होनी चाहिए और उसका एक, जिसको कहते हैं ना कि उसकी निचाई पूरी गहराई तक जाके उसका आत्मचिंतन होना चाहिए और एक परमानेंट सोल्यूशन डायलॉग से ज़रूर निकलना चाहिए। प्रेशर इंटरनेशनल कम्युनिटी को साथ लेके, वो प्रेशर ग्रुप जब तक नहीं बनेगा ऐसे ही होता रहेगा। किसी को गालियां देने से ये हल नहीं होगा भाई, ये किसी को गालियां देने से ये हल नहीं होगा। जहां जहां आप वियतनाम देख लो, आप और हज़ार जगह देख लो जहां जहां जंग होती रही है, एक तरफ अगर ये दर्दनाक खौफनाक हादसे हादसे होते हैं, दूसरी तरफ उसके साथ साथ डायलॉग भी चलता है ताकि कोई परमानेंट सोल्यूशन निकले।